हेलो फ्रेंड, आप लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है। आज आपके साथ शेयर करेंगे कुछ टिप्स जिससे आपके घर के किचन के काम होंगे आसान। पहला टिप्स है मेरा, जब भी हम पूड़ी वगैरह बनाते हैं तो एक एक करके बनाते हैं तो बहुत टाइम लगता है। तो आप क्या करें, यहाँ पर ली हुई हमने थाली और इधर हमने आटे से लोई बना के रख ली हैं। तो यहाँ पर हमने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा ऑयल। तो हाथ से इस तरीके से पूरी थाली में लगा देंगे और इस तरीके से ये आटे से बनी हुई लोई को इसमें रख देंगे। तो यहाँ पर हमने इनको ऐसे थोड़ा थोड़ा हाथों से दबा देना है। इसके बाद इसको पलट देंगे जिससे कि इसके पीछे तरफ़ भी ऑयल अच्छे से लग जाए। यहाँ पर ली हुई है एक और थाली और इस तरीके से इसको दबा देंगे। तो यहाँ पर हल्के हाथों से थाली को दबाना है, बहुत ज़्यादा तेज नहीं दबाना है। तो देख सकते हैं एक साथ चार पूड़ी हमारी बनके तैयार हो गई हैं। तो इस तरीके से आप ज़्यादा मात्रा में कम समय में पूड़ी बना के तैयार कर सकते हैं। ये ट्रिक उनके लिए और भी आसान है जिनको बेलन चलाना नहीं आता है तो वो भी इस तरीके से पूरी रोटी बना सकते हैं। अगली टिप्स है, जब भी किचन में होते हैं तो होता क्या है, कैंची की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि जो भी पैकेट वाली चीज़ें होती हैं हमारे किचन में उसको काटने के लिए तो कैंची हम अगर इधर उधर रख देते हैं तो कैंची मिलती नहीं है या कहीं खो जाती है। तो आप क्या करें, इस तरीके से धागे में बाँध के और किचन में किसी खिड़की में या हैंगर में इस तरीके से बाँध सकते हैं। तो इससे कैंची जब भी आपको काम होगा तो तुरंत मिल जाएगी। तो इस तरीके से बाँध के रख दें और जब भी ज़रूरत हो तो इसको निकाल लें। अगली टिप्स है हमारी लाइटर को लेके। जब लाइटर हम बहुत दिनों तक साफ़ नहीं करते हैं या इसको किचन में गंदे हाथों से पकड़ लेते हैं तो लाइटर हमारा बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है। तो यहाँ पर हमने लिया हुआ है सैनिटाइज़र, इसको हम इस तरीके से लाइटर में लगा देंगे और कपड़े से इस तरीके से साफ़ कर देना है। तो कितना भी गंदा लाइटर हो या दाग धब्बे हों बहुत जल्दी साफ़ हो जाएँगे।
तो इस तरीके से लाइटर को आप साफ़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो इसके ऊपर का हिस्सा है, ये कपड़े से साफ़ नहीं हो रहा है अगर तो आप इस तरीके से ब्रश ले सकते हैं। कोई भी आपके यहाँ अगर बेकार ब्रश पड़ा हुआ है, उसको यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो इसमें कोनों में गंदगी वगैरह होगी, वो साफ़ हो जाएगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं, लाइटर हमारा साफ़ हो गया है। अगला टिप्स है, इस तरीके से ब्रश वगैरह सबके घर में बेकार पड़े रहते हैं तो इसको आपको एक अच्छा सा यूज़ करके दिखाएँगे। तो आपको लेना है चाकू। चाकू को हमने अच्छे से गर्म किया हुआ है और इस तरीके से ब्रश को काट लेना है। इसके इसके बाद में इसके जो ये ऊपर का हिस्सा है, इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे और इस तरीके से इसमें लगा देंगे। और इससे आप जो भी फर्नीचर वगैरह का सामान साफ़ कर सकते हैं, अच्छे से नहीं लगा था तो इसको हमने दोबारा से लगाया हुआ है। तो इससे आप किचन में कोने वगैरह साफ़ कर सकते हैं या आपके घर में कोई फर्नीचर वगैरह हो जिसके कोने कपड़े से साफ़ नहीं होते हैं तो इस तरीके से धूल मिट्टी हटा सकते हैं। इसके अलावा आप सिंक में भी जो को जूने से साफ़ नहीं होते हैं कोने वगैरह तो इस तरीके से आप ब्रश की सहायता से साफ़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप बेकार पड़े ब्रश को इस्तेमाल में ला सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो एक लाइक ज़रूर कर दें। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमें कमेंट करके बताना कि आपको हमारी कौन सी टिप्स ज़्यादा पसंद आई।